हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Indian Geography. ये Indian Geography की चौथी क्लास है। अगर आप लोग पहली, दूसरी, तीसरी क्लास को नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं और प्ले लिस्ट में आपको वर्ल्ड जियोग्राफी क्लासेस मिल जाएंगी, ऐसी ही हैंड राइटिंग वाली नोट्स की एंड हिस्ट्री की सारी की सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। और ये Indian Geography की चौथी क्लास है, एक और आपकी क्लास होगी लास्ट क्लास, उसके बाद जो है इकोनॉमिक्स में स्टार्ट करवा दूंगा। तो पिछली क्लास में हम लोग यानी कि तीसरी क्लास में परिवहन के बारे में लास्ट में पढ़े थे, तो आज भी हम वायु परिवहन के बारे में पढ़े थे, ठीक है। तो चलिए वायु परिवहन के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं, भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 1911 ईस्वी में। सारे के सारे पॉइंट्स आपको नोट करते हुए चलना है। इसकी पीडीएफ लेट में मैं दूंगा, ठीक है, क्योंकि पीडीएफ में आप लोग लिखेंगे नहीं, ठीक है। इसमें आप लोग को मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सभी को आपको याद करना है, बट इंपॉर्टेंट आपको मैं बताता चलूँगा कि कौन-कौन से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और पीडीएफ में आपको मैं बता नहीं सकता हूं। तो पूरा वीडियो आप लोग ध्यान से देखिएगा। ये मैटर आपको यूट्यूब पे कोई नहीं देगा ऐसे नोट्स बना के फ्री में। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं, तो 1911 ईस्वी में हुई थी शुरुआत इसकी वायु परिवहन की भारत में, और इलाहाबाद से नैनी के बीच विश्व की सर्वप्रथम विमान डाक सेवा का परिवहन किया गया था, ठीक है। तो ये थी बात आपके वायु परिवहन के बारे में। वायु परिवहन से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछा नहीं जाता है, अभी जल परिवहन से जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अभी यहाँ पे मैं करवाऊंगा। तो जैसे वायु परिवहन में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे होते हैं, तो भारत देश के कुछ प्रमुख हवाई अड्डों के यहाँ पे मैं नाम दिया हूँ, जो कि बार-बार कोई ना कोई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है पूछ लिया जाता है एग्जाम में। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये कहाँ पे स्थित है, बस आपको यही याद रखना है कि कहाँ पे स्थित है, तो ये नई दिल्ली में स्थित है। एंड छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये मुंबई में है। एंड नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता में है। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है। इसको जरूर याद रखना है क्योंकि यूपी का एग्जाम है तो यूपी जीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये लखनऊ में है। और राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है हैदराबाद में है और लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में है। ये वाला चौधरी चरण सिंह एंड लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इन दोनों को बिल्कुल घोल के पी जाना है क्योंकि यूपी जीके के भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। स्टेट लेवल का एग्जाम है तो स्टेटिक जीके के क्वेश्चंस भी आएंगे और सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस आएंगे उत्तर प्रदेश के, ठीक है, स्पेशल। और उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान की स्पेशल क्लास कल हो गई है, अगर आप लोग वो क्लास नहीं देखें तो जाके प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं जीके टॉपिक वाइज वाले में, ठीक है, प्ले लिस्ट में, ठीक है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे आपको बिल्कुल घोल के पी जाना है, ठीक है। अगला जो आपका परिवहन है वो है जल परिवहन। जल परिवहन से एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, तो ये जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है।
कि भारत में 111 राष्ट्रीय जलमार्ग है। एग्जाम में कभी पूछा जाए कि राष्ट्रीय जलमार्गों की संख्या कितनी है भारत में, तो 111 याद रखना है, ठीक है। और देश का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में है, ठीक है। देश का जो सबसे बड़ा बंदरगाह है मुंबई में है। और देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? विशाखापत्तनम। ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैं आपको बताया हूँ प्रैक्टिस सेट वाली क्लास में, और इसमें भी बता रहा हूँ टॉपिक वाइज क्लास में, तो इनको नोट करते हुए चलें रिवीजन, ताकि आप लोग बाद में कर सकें एग्जाम जब आपका नज़दीक आ जाए, क्योंकि बार बार आपको वीडियो देखना नहीं है, ठीक है। और यह जो है भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है, ठीक है। तो प्राकृतिक बंदरगाह भी है एंड गहरा बंदरगाह भी है ये विशाखापत्तनम, ठीक है। और यहाँ पे मैं बंदरगाहों के नाम लिख दिया हूँ कि उनके नाम हो गए, किस राज्य में है और किस नदी खाड़ी समुद्र में है। जैसे यहाँ पे मुंबई बंदरगाह, तो मुंबई बंदरगाह आपको पता है कहाँ पे है, महाराष्ट्र राज्य में है। और ये किस नदी पर है, तो ये जो है हुगली नदी पर है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद चेन्नई बंदरगाह, तो चेन्नई बंदरगाह किस राज्य में है, तमिलनाडु राज्य में है। किस खाड़ी में है, ये बंगाल की खाड़ी में है, ठीक है। खाड़ी अक्सर पूछा जाता है कि चेन्नई बंदरगाह जो है किस खाड़ी में है, तो बंगाल की खाड़ी याद रखना है। उसके बाद विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश राज्य में है और बंगाल की खाड़ी में स्थित है। और यहाँ पे कांडला, कांडला बंदरगाह गुजरात राज्य में है एंड अरब सागर में स्थिति है। पोर्ट ब्लेयर, ये बहुत पूछा जाता है, तो पोर्ट ब्लेयर जो है अंडमान राज्य में है एंड बंगाल की खाड़ी में ये है, ठीक है। तो ये इसकी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आप लोग नहीं नोट कर रहे हैं तो। जब भी आप लोग मेरी वीडियो देखा करें तो आप लोग अपने पास पेन कॉपी लेके जरूर बैठा करें, नोट करते हुए चला करें, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उससे इस रिलेटेड कि चेन्नई एक कृत्रिम बंदरगाह है। एग्जाम में चार बंदरगाह के नाम दे दिए जाएंगे, उसमें पूछ लिया जाएगा कि इनमें से कौन सा कृत्रिम बंदरगाह है, तो चेन्नई आपका जो है कृत्रिम बंदरगाह है, ठीक है। और यह जो है भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह है, कौन सा? चेन्नई। चेन्नई आपका सबसे प्राचीन बंदरगाह है, ठीक है। अगला टॉपिक यहाँ पे है भारत की जनगणना, इससे एक क्वेश्चन फिक्स है, ठीक है। अगर जितना मटेरियल इसमें मैं दिया हूँ, जितने पॉइंट वाइज क्वेश्चंस लिखा हूँ, अगर इसको आप लोग कंप्लीट कर लेते हैं, नोट्स बना के याद कर लेते हैं, तो दो नंबर आपका कहीं नहीं गया, ठीक है। तो चलिए भारत की जनगणना 2011 के बारे में पढ़ते हैं। और हाँ, आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किया करते हैं यार, मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करके इतनी अच्छे से नोट्स बनाता हूं, तो आप लोग एक वीडियो को लाइक भी नहीं कर सकते हैं। आज का जो लाइक का टारगेट है वो है 500 का, ठीक है। अगर ये क्लास आपको पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाया करें। अगर पसंद ना आए तो डिसलाइक कर दिया करिए, मैं ये भी बोल रहा हूँ।
बट हाँ, अगर पसंद आए तो लाइक करके जरूर जाया करें और इस वीडियो को शेयर करके जाएं और चैनल से जुड़ जाएं। अगर आपको 2021 में बीएड करना है, फ्री सीट लेना है, अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है तो चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन एंड बीएड की जो भी अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से देखने को मिल सके। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं बात, यहाँ पे हम 2011 की जनगणना के बारे में बात करेंगे कि वर्तमान में भारत के महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त कौन थे। ये 2011 की बात हो रही है, तो डॉक्टर सी चंद्रमौली थे जनगणना आयुक्त। ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया ये वाला प्रश्न, तो जनगणना आयुक्त आपको याद रखना है डॉक्टर सी चंद्रमौली। ठीक है, उसके बाद जो 2011 की जनगणना हुई थी ये स्टार्टिंग से कौन से नंबर की थी, तो ये पंद्रहवीं थी। 2011 की जो जनगणना थी ये पंद्रहवीं थी। अगर स्वतंत्र भारत की पूछे तो सातवीं थी। ठीक है, स्टार्टिंग से पंद्रहवीं एंड स्वतंत्र भारत की पूछे तो सातवीं जनगणना थी 2011 वाली जनगणना। ठीक है, और ये रहा, ये तो आप लोग परिचित होंगे कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब से हुई है, अठारह सौ बहत्तर से। किसके कार्यकाल में हुई थी अठारह सौ बहत्तर में जनगणना? लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी सबसे पहली जनगणना। ठीक है, उसके बाद नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई थी, तो नियमित जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुई थी। किसके कार्यकाल में हुई थी ये, तो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई थी। इनका नाम ये आपको याद रखना है एंड सन याद रखना है। ठीक है, और ये आपको याद भी होगा, नॉर्मल क्वेश्चन है। और 2011 की जनगणना के अनुसार जो है भारत की कुल जनसंख्या कितनी थी, तो इतनी थी, आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिएगा। ठीक है, 2011 जनगणना के अनुसार जो है भारत की कुल जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का कितना परसेंट था, 17.5%। ये भी पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और जनसंख्या घनत्व कितना है 2011 की जनगणना के अनुसार, तो 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व है। और लिंगानुपात कितना है, तो लिंगानुपात 1000 में 943 है। ठीक है, और शिशु लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात जो है 927 से घटकर जो है 918 हो गया है। ठीक है, और सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्य यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो है उत्तर प्रदेश में, उसके बाद महाराष्ट्र में, उसके बाद बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश। तो ये पांचों राज्य आपको याद कर लेने हैं। ठीक है, और न्यूनतम न्यूनतम पता होनी चाहिए, तो न्यूनतम सबसे कम जनसंख्या सिक्किम में है, उसके बाद मिजोरम में, अरुणाचल प्रदेश में, गोवा में, नागालैंड में। तो ये पांच राज्य आपको याद रखने हैं। ठीक है, उसके बाद ये जो हैं आपके पॉइंट, अब ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, ये ही सारे क्वेश्चंस अगर जनगणना से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये पूछे जाते हैं। ठीक है, कि सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला राज्य, तो सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जो राज्य है वो है मेघालय। और न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला राज्य कौन सा है, नागालैंड। ऐसे ही आपको नोट करते हुए चलना है। और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है, तो बिहार। एंड न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला।
ओके, उसके बाद सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो राज्य है वो है केरल, और न्यूनतम जो लिंगानुपात वाला राज्य है वो है हरियाणा। और सर्वाधिक साक्षरता वाला जो राज्य है वो है केरल, और न्यूनतम साक्षरता वाला जो राज्य है वो है बिहार। ओके, और यहाँ पे देख सकते हैं सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश, तो सबसे ज़्यादा अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो दिल्ली में है जनसंख्या। उसके बाद सबसे कम जो जनसंख्या है केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप में है। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये थी आज की Indian Geography की एक छोटी सी क्लास। अब जो आएगी थोड़ा आपकी बड़ी क्लास आएगी, यानी कि उसमें मैं आपका जो है पूरा Indian Geography ख़त्म कर दूंगा, तो वो क्लास आप लोग बिल्कुल मत भूलिएगा देखना, ठीक है। और पहली दूसरी तीसरी क्लास को आप लोग जाके देख लीजिए, अगर नहीं देखे हैं तो नोट्स बना लीजिए। ऐसी मटेरियल आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा, तो जाके देखिए और ऐसे ही नोट्स बना लीजिए। एग्ज़ाम में ये सारे क्वेश्चंस सीधे आपके आएंगे। अगर आपके मन में बीएड से संबंधित कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, 500 लाइक का टारगेट है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज आप लोग 500 लाइक ज़रूर करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you.